सो हे गाइस, अगर आप प्लान कर रहे हो 2024 में किसी एडीवी बाइक को परचेज करने का, तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कुछ ऐसे ही एडवेंचर टूरर बाइक्स के बारे में जो 2024 में लॉन्च होने वाली है इंडियन मार्केट में। और काफी सारे लोग इन बाइक के लॉन्च होने का वेट कर रहे हैं, क्योंकि ये जो नई एडीवी बाइक आने वाली है इनमें आपको नया डिजाइन मिलने वाला है, काफी अच्छे फीचर्स होंगे बाइक में। तो ये सारी बाइक अब लॉन्च होगी, प्राइस क्या रखा जाएगा लॉन्च होने पर, कौन कौन से फीचर्स आपको मिलेंगे, बाइक में कितनी पावर होगी, ये सब जानने के लिए आप इस वीडियो को बिना स्किप करें एंड तक जरूर देख लेना। और इस वीडियो का लाइक मैंने रखा है वन फिफ्टी लाइक्स का, I know hopefully आप जल्दी से करवा दोगे। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट कर लेते हैं आज की इस वीडियो को। तो सबसे पहले नंबर पर है इंडियन टू व्हीलर मार्केट की मोस्ट अवेटेड एडीवी कैटेगरी में आने वाली बाइक जो है Hero की तरफ से Hero एक्सपल्स 400। काफी टाइम से इस बाइक की टेस्ट राइडिंग चल रही है इंडियन मार्केट में और जो बाइक का कंप्लीट डिजाइन होने वाला है वो आप सभी को पता है। बाइक थोड़ी सी ज्यादा बड़ी है रेगुलर एक्सपल्स से, एडवेंचर अटैचमेंट्स आपको ज्यादा देखने को मिल रही है इस बाइक में। और Hero मोटो को पहली बार इस बाइक में ट्रेलिस फ्रेम का यूज करेगी, जिससे जो बाइक का कर्व वेट होगा ना वो काफी बैलेंस्ड रहेगा। और बाइक में आपको मिलेगा 350 से 400 सीसी का single cylinder liquid cooled engine जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करेगा 35 से 40 बीएचपी की। और सस्पेंशन में आपको इसके फ्रंट पार्ट में अपसाइड डाउन फोर्क मिलेंगे। बाइक के रियर पार्ट में मोनोशॉक अब्सॉर्बर का यूज किया जाएगा। लाइट्स आपको बाइक के सभी पार्ट्स में एलईडी मिलेगी Hero की तरफ से। और फीचर्स में बाइक में होंगे six speed gear box, dual channel ABS आपको मिलेगा बाइक में जो स्विचेबल होगा। बाकी नेविगेशन सपोर्ट, राइडिंग मोड्स आपको इस बाइक में मिलेंगे। और आपको इस बाइक में टीएफटी डिस्प्ले मिल सकता है, अभी इस बात की कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन एक अच्छा सा कंसोल आपको मिलेगा बाइक में जिसमें आपको सारे फंक्शन शो हो जाएंगे। और डायमेंशन में बाइक का कर्व वेट रहेगा 180 से 200 केजी का, 250 से 300 mm की ग्राउंड क्लियरेंस होगी बाइक में। और बाइक की सीट हाइट होगी 835 से 900 mm की जो एडजस्टेबल होगी। और बाइक में आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलेगी 15 से 18 लीटर्स की। और ये बाइक आपको 30 से 35 केएमपीएल का माइलेज देगी सिटी राइडिंग और हाईवे राइडिंग पर। तो चलिए फाइनली बात करते हैं बाइक के लॉन्च डेट और प्राइस के बारे में। ये बाइक आपको 2024 के सेकंड क्वार्टर में लॉन्च होते हुए देखने को मिलेगी और लॉन्च होने पर बाइक का प्राइस रखा जाएगा 2,70,000 से 2,90,000 के एक्स प्राइस पर। तो 2024 के लिए आप इस बाइक को कंसिडर कर सकते हो अगर आपका प्लान है किसी एडीवी बाइक को परचेज करने का जो आपको नॉमिनल प्राइस में अवेलेबल हो जाए। तो अगली जो एडीवी कैटेगरी में आने वाली बाइक है वो है Honda की तरफ से और बाइक का नाम है Honda NX 500। कुछ टाइम पहले ही इस बाइक का 2024 वर्जन ग्लोबल मार्केट में रिवील हुआ है और आने वाले कुछ टाइम में आपको ये बाइक Honda बिग विंग की तरफ से लॉन्च होते हुए देखने को मिल जाएगी इंडियन मार्केट में। तो बाइक में आपको मिलता है 471 सीसी का liquid cooled parallel twin cylinder engine जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 47.5 bhp की और मैक्सिमम टॉर्क है बाइक में 43 न्यूटन मीटर का। और फीचर्स में बाइक में है dual channel ABS, 5 inches का टीएफटी डिस्प्ले, कस्टमाइजिंग लेआउट के साथ जिसमें आपको काफी सारे फंक्शन शो हो जाएंगे बाइक से रिलेटेड। और सस्पेंशन में बाइक के फ्रंट पार्ट में है 41 mm के शोवा के अपसाइड डाउन फोर्क और बाइक के रियर पार्ट में है मोनोशॉक अब्सॉर्बर। और लाइट्स में आपको बाइक के फ्रंट और रियर पार्ट में एलईडी लाइट मिलेगी, लेकिन साइड इंडिकेटर में हेलोजन बल्ब का यूज किया गया है। और डायमेंशन में बाइक का कर्व वेट है 196 केजी का, 180 mm की ग्राउंड क्लियरेंस है बाइक में और बाइक की सीट हाइट है 830 mm की जो बिल्कुल फेयर में नहीं रहेगी शॉर्ट राइडर के लिए, उनको बाइक को ऑपरेट करने में दिक्कतें आएंगी। और बाइक में है 17.5 लीटर्स की फ्यूल टैंक कैपेसिटी और ये बाइक आपको 20 से 25 केएमपीएल का माइलेज देगी सिटी राइडिंग में और हाईवे राइडिंग पर। तो चलिए फाइनली बात करते हैं बाइक के प्राइस और लॉन्च डेट के बारे में। ये बाइक आपको Honda बिग विंग की तरफ से जून से जुलाई के मंथ में लॉन्च होते हुए देखने को मिलेगी और लॉन्च होने पर बाइक का प्राइस रखा जाएगा सिक्स लाख फिफ्टी थाउज़ेंड के एक्चुअल प्राइस पर। तो अगली बाइक है दोस्तों Tvs Apache RTX। फिलहाल में इस बाइक को लेकर एक कंफ्यूजन चल रही है कि एक्चुअली ये बाइक कौन से इंजन के साथ आएगी, लेकिन रूमर्स के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो इस बाइक में आपको थ्री टेन सीसी का इंजन देखने को मिलेगा और ये bike overall same specifications follow करेगी BMW G three ten G S वाले। तो फिलहाल में जो BMW ने अपाचे आर आर थ्री टेन के साथ करा है वो TVS इस बाइक के साथ करने वाली है। बैजिंग आपको TVS की मिलेगी, बाकी जो ओवरऑल डिजाइन होगा वो BMW का होगा। हालांकि आपको थोड़े बहुत चेंजेस देखने को मिल सकते हैं बाइक में। अब चेंजेस के नाम पर आपको इसमें फीचर्स ज्यादा मिलेंगे, कंफर्ट थोड़ा ज्यादा होगा और बाइक के प्राइस को भी थोड़ा सा कम करा जाएगा। तो बाइक में आपको मिलेगा थ्री वन थ्री सीसी का water cool single cylinder engine जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है थर्टी फोर बीएचपी की 9500 आरपीएम पर और मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस करता है 28 न्यूटन मीटर का 7500 आरपीएम पर। फीचर्स में आपको बाइक में डुअल एबीएस मिलेगा, सिक्स स्पीड गियरबॉक्स है और कंसोल बाइक में टीएफटी आ सकता है और बाकी फीचर्स भी आपको इसमें अपाचे वाले देखने को मिल सकते हैं। बाकी बाइक के सस्पेंशन में आपको फ्रंट पार्ट में 41 mm के अपसाइड डाउन फोक मिलेंगे और टायर साइज में बाइक के फ्रंट पार्ट का टायर होगा 110 बाई एट्टी एम एम का और रियर पार्ट का टायर होगा 150 बाई सेवेंटी एम एम का। और लाइट्स में आपको सभी पार्ट्स में एलईडी लाइट्स मिलेगी और डायमेंशन में बाइक का कर्व वेट है 170 केजी का। बाइक की सीट हाइट है 835 mm की, जो थोड़ी बहुत दिक्कत देगी शॉर्ट राइडर को बाइक को ऑपरेट करने में। बाकी आपको बाइक में 11 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल सकती है, जो काफी कम होने वाली है केडीबी बाइक के हिसाब से। तो चलिए बात करते हैं इस बाइक के लॉन्च डेट और प्राइस के बारे में। ये बाइक आपको 2024 के नवंबर से दिसंबर के मंथ में लॉन्च होते हुए देखने को मिलेगी और लॉन्च होने पर बाइक का प्राइस रखा जाएगा तीन लाख दस हजार से तीन लाख बीस हजार के एक्सशोरूम प्राइस पर। बाकी अपाचे आरटीएक्स में 160 सीसी और 200 सीसी मॉडल भी आ सकते हैं। तो अभी ऐसा कुछ फाइनल नहीं हुआ है कि आपको इसका कौन सा मॉडल देखने को मिलेगा। बस अभी बाइक का ट्रेडमार्क फाइल हुआ है इंडियन मार्केट में और धीरे धीरे हमें पता चल जाएगा कि एक्चुअली में इस बाइक में क्या कुछ नया देखने को मिलेगा। तो ये अपडेट्स मैं आपको अपनी आने वाली वीडियोस में देता रहूंगा, तो मेक श्योर आप अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आने वाली कोई वीडियोस मिस ना हो। तो अगली जो बाइक है वो थोड़ी सी प्रीमियम कैटेगरी में आने वाली है और ये बाइक आएगी कावासाकी की तरफ से। बाइक का नाम है कावासाकी वर्सेस 300 और ये बाइक लॉन्च होने पर सीधा कंपटीशन देगी KTM एडवेंचर 390 को, BMW G310 GS को और बाकी सेगमेंट में आने वाली बाइक को। तो अभी तक कावासाकी ने दो तीन बाइक लॉन्च कर दिया इंडियन मार्केट में और 2024 में भी दो से तीन बाइक आएगी कावासाकी की तरफ से इंडियन मार्केट में, जिसमें ये बाइक आपको 2024 के सेकंड से थर्ड क्वार्टर में लॉन्च होते हुए देखने को मिलेगी और लॉन्च होने पर बाइक का प्राइस रखा जाएगा फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड से फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड के एक्चुअल प्राइस पर। बाइक में दोस्तों आपको मिलता है 296 सीसी parallel twin cylinder engine जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 38.5 बीएचपी की और मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस करता है 27 न्यूटन मीटर का। फीचर्स में बाइक में डुअल चैनल एबीएस आप सभी की सेफ्टी के लिए, हीट मैनेजमेंट टेक्नोलॉजी है बाइक में, असिस्टेंट स्लीपर क्लच आपको मिलता है बाइक में और सस्पेंशन में बाइक के फ्रंट पार्ट में है 41 mm के टेलीस्कोपिक फोक और बाइक के रियर पार्ट में मोनोशॉक अब्सॉर्बर है। टायर साइज में बाइक के फ्रंट पार्ट का टायर है 100 बाई नाइनटी एमएम का और बाइक के रियर पार्ट का टायर है 130 बाई एट्टी एमएम का। और लाइट्स में बाइक के फ्रंट पार्ट में हेलोजन बल्ब, बाकी सभी पार्ट्स में एलईडी लाइट्स का यूज किया गया है। और डायमेंशन में बाइक का कर्व वेट है 184 केजी का। बाइक की सीट हाइट है 815 mm की, जो थोड़ी बहुत दिक्कत देगी शॉर्ट राइडर को। और फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको इसमें मिलती है 17 लीटर्स की और ये बाइक आपको 30 केएमपीएल का माइलेज देती है सिटी राइडिंग में। तो अगर आप आने वाले टाइम में किसी एडीवी कैटेगरी की बाइक को लेने का प्लान कर रहे हो तो आप इस बाइक के लॉन्च होने का वेट कर सकते हो। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो इंडियन टू व्हीलर मार्केट में लॉन्च होने वाली एडीवी कैटेगरी में आने वाली बाइक के बारे में। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी।
और अगर पसंद आई है तो वीडियो लाइक जरूर कर देना और मुझे नीचे कमेंट करके बताना मत भूलना कि इन सभी बाइक में से आप कौन सी बाइक के लॉन्च होने का वेट कर रहे हो और आने वाले टाइम में कौन सी बाइक को परचेस करने वाले हो। बाकी अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो यार सब्सक्राइब जरूर कर लो आगे भी ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए, और नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना ताकि मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। तो बस यार दोस्तों आज के लिए इतना ही, बाकी कल दोबारा से मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ में।